कभी अपने घर में तो कभी पडोसी देशों से घिरे इसराइल की मुश्किले दिन प्रति दिन बढ़ती जा रही है एक और जहां पहले हमास के लड़ाकों ने इसराइल पर सेंकडों मिसाल दाक कर दहला दिया था तो वहीं अब इरान भी इसराइल पर इसकदर हावी हो रहा है मानो दोनों देशों ने एक दूसरे के खात्मे की कसम खा रखी हो 14 अपरेल को इरान ने इसराइल पर इसकदर हमला किया जैसे आसमान में आतिश बाजी हो रही हो इरान ने तीन सो से ज्यादा मिसाइले दाख कर इसराइल को ऐसी चुनौती दी कि बॉखलाए इसराइल ने कभी इसकी कल्पना तक नहीं की होगी हालकि इसराइल ने दावा किया था कि उसके एर डिफेंस सिस्टम और अमेरिकी युदपोतों ने 99 फीजदी हमलों को इंटरसेप्ट कर लिया था इसके बाद से दोनों देशों के बीच तनाव चरम पर पहुँचा है इस बीच वेस्ट बैंक और इसराइल के बीच स्थित जूडियन रेगिस्तान के अराद इलाके में एक बैलेस्टिक मिसाइल के विशाल काएट टुकड़े मिले हैं दावा किया जा रहा है कि ये इरान की ओर से छोड़ी गई मिसाइलों का ही मलबा है इसराइली सेना ने भी अपनी सरजमी पर इरानी हत्यारों के टुकड़े मिलने की पुष्टी की है बताय जाता है कि इस हमले के बाद दक्षिन में खोजी गई ये पहली मिसाइल नहीं है डेट सी में भी इसी तरह की मिसाइलों के कई टुकड़े देखने को मिले हैं इन मिसाइलों के मलबे मिलने से कई सवाल भी उठने शुरू हो गए है साथ ही आईडियफ प्रवक्ता के दावो को चुनोती भी दी जाने लगी है कि जमीन पर मिसाइले अभी भी कैसे पाई जा रही है खास्तोर से तब जब आईडियफ प्रवक्ता ने इरान के हमलों के बाद खुलासा किया था कि इसराइल के शक्ती शाली एर डिफेंस सिस्टम ने 99 फीजदी इरानी हमलों को रोक दिया था बताया जा रहा है कि IDF ने इरानी हमले से इसराइल पर उठ रहे सवालों के चलते डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की और इरानी हमलों को असफल करार दिया इसराइली न्यू जजनसी दजरूसिलम पोस्ट की खबर के मुताबिक इस हफते मिली मिसाइल इरानी इमाद है जो हैवर शेकान के साथ हमले में इस्तिमाल की गई दो परकार की बैलेस्टिक मिसाइलों में से एक है इमाद पुरानी शायब तीन मिसाइल का लेटेस्ट वर्जन है जो खुद उत्तर कोरियाई रोडॉंग पर बेस्ट है दावा है कि इरान ने इसराइल पर तकरीब एक सुद्दस बैलेस्टिक मिसाइल लेदागी थी बहराल, इसराइली सेना इन इरानी मिसाइलों का मलबाई खटा करने में जुट गई है बताया जा रहा है कि तेहरान की रक्षा तकनीक के बारे में जानकारी हासिल करने के लिए इनका अध्यन करने की योजना है बता दे कि इरानी हमले के कुछ दिनों बाद एक रिपोर्ट में IDF प्रवक्ता के हवाले से सुईकार किया गया था कि कुछ इरानी बेलेस्टिक मिसाइलें इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम से बच निकली थी जो निवातिम एरपोर्ट पर गिरी थी जिस वजा से वहां लुक्सान पहुचा था झाल